CTET का नोटिफिकेशन आ ही चुका है और बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं पेपर में जो हर बार आपसे पूछे जाते हैं। जैसे अगर हम बात करें तो ईवीएस में एक ये क्वेश्चंस है, कच्ची मिट्टी के घर से पूछे गए प्रश्न। हर बार अगर आप देखेंगे CTET में तो एक क्वेश्चन इससे आता ही आता है। तो छोटा सा केवल दो मिनट में हम ये समझेंगे कि कच्ची मिट्टी के घरों से कैसे प्रश्न हमारी परीक्षा में बन जाते हैं। ध्यान से समझना। पहला इसमें यह बन सकता है कि कच्ची मिट्टी के घर उन स्थानों पर बनाए जाते हैं जहां पर गर्मी अत्यधिक पड़ती है। तो कच्ची मिट्टी के घर कहां पर बनाए जाते हैं? जहां पे गर्मी ज्यादा पड़ती है वहां पे कच्ची मिट्टी के घर बनेंगे। These house are built in those place where the heat is excessive. इन घरों की दीवारें इन घरों की दीवारें बहुत मोटी होती हैं। The walls of these house are very thick. दीवारें मोटी होती हैं, क्यों होती हैं? क्योंकि गर्मी ज्यादा पड़ेगी। अगर दीवारें पतली होंगी तो दीवारें जल्दी गर्म हो जाएंगी और हीट अंदर चली जाएगी। अगर दीवारें मोटी होंगी तो इसलिए बाहर की जो हीट आएगी वो पूरी तरीके से दीवार को क्रॉस ही नहीं कर पाएगी और अंदर का टेम्परेचर नॉर्मल रहेगा। पहले राजा रजवाड़े महाराजा जो थे महल बनवाते थे, उनकी ये मोटी मोटी दीवारें होती थी। क्यों? इसलिए होती थी। लाल किले में तो और भी जगह बिल्डिंग्स में देखेंगे आप मोटी मोटी दीवारें, ताकि ना तो हीट अंदर बहुत ज्यादा आ पाएगी ना ठंड अंदर बहुत ज्यादा आ पाएगी, नॉर्मल टेम्परेचर रहेगा। तो कच्ची मिट्टी के घरों की दीवारें बहुत मोटी होती हैं। इन घरों की छतों को नीम और कीकर की लकड़ी से छाया जाता है, मतलब उनके ऊपर बिछाया जाता है छतों को ताकि कीड़े ना लगे। पूछा जाता है कि ऐसा क्यों किया जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि उनमें कीड़े ना लगे। यह घर विशेषतः राजस्थान के क्षेत्रों में पाए जाते हैं। तो कच्ची मिट्टी के घर स्पेशली कहाँ पर पाए जाते हैं? तो कच्ची मिट्टी के घर स्पेशली राजस्थान में पाए जाते हैं, याद रखिएगा। इन घरों को समय समय पर लीपा जाता है ताकि मिट्टी टूटे नहीं। आपने गांव में देखा होगा कि लिपाई होती थी। जब हम अपने गांव में रहते थे तब कई बार हम जो इस मिट्टी को लाते थे, उसमें गोबर को मिलाया जाता था और इसमें भूसा वगैरह को मिलाया जाता था, लिपाई करके दीवारों की लिपाई होती थी। हमने भी अपने घर पे बहुत करवाया ये काम। तो क्यों होता था? ताकि वो टूटे नहीं। इन घरों का फर्श गोबर से लीपा जाता था ताकि कीड़े नहीं लगे। गोबर भी लगाया जाता था। आजकल की पढ़ी लिखी पीढ़ी जो है, आजकल के जो पढ़े लिखे बच्चे हैं वो तो अरे दे दे छी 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 मम्मी और गोबर रहे लाला या गोबरी या गोबरी तेरे मम्मी पापा ने हाथ ते दीवार ने पे लीपू। लेकिन अब आजकल की पीढ़ी को क्या ही बताएं। तो इन घरों का फर्श गोबर से लीपा जाता था ताकि कीड़े ना लगे। मिट्टी को मजबूत बनाने के लिए उसमें भूसा मिलाया जाता था। आपने अपने घरों में देखा होगा, उस मिट्टी में हल्का भूसा मिला के तब उसकी लिपाई करते थे।
तो ये सभी के सभी वे पॉइंट हैं जो आपको इससे पूछे जा सकते हैं कि कच्ची मिट्टी के घरों की क्या-क्या विशेषताएं हैं। ये सारी की सारी बातें हो चुकी हैं। CTET का नोटिफिकेशन आ चुका है, CTET के बैच भी हमारे एप्लीकेशन पर आ चुके हैं। CTET का पेपर वन का बैच, CTET का पेपर टू का बैच। यदि आप चाहते हैं कि आप CTET की तैयारी हमारे एप्लीकेशन पर करना चाहते हैं तो आप हमारा अड्डा 24/7 का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और किसी भी कोर्स से जुड़ने के लिए इस नंबर को नोट कर लें। आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, आपको सही जानकारी मिल जाएगी। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर सेशन आपको अच्छा लगा है तो। Thank you very much. जय हिंद।